अस्सलाम वालेकुम। ब्राज़म Antarctica को हम इस प्लेनेट पे मोस्ट मिस्टीरियस पार्ट ऑफ ब्राज़म जो है वो काउंट करते हैं, जहाँ पे अर्थ पे पाए जाने वाला सबसे लोएस्ट टेम्परेचर इसी ब्राज़म में है और एक अंदाजे के मुताबिक यहाँ पे टेम्परेचर माइनस फिफ्टी एट डिग्री फ़ारेनहाइट है, जो कुछ जगहों पे जाके minus eighty nine point two degree Celsius हो जाता है। इस इंतहा की सर्दी की वजह से वहाँ पे लोगों का जाना और उस Antarctica ब्राज़म को एक्सप्लोर करना भी तकरीबन नामुमकिन सा है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि इतने ठंडे एरिया होने के बावजूद वहाँ पे मोर देन 400 लेक्स जो हैं वो लिक्विड फॉर्म में मौजूद हैं। Due to its mysterious, it has no time zone, no country stamps, no flags और सिर्फ और सिर्फ दो एटीएम मशीन वहाँ पे मौजूद हैं। अब हम डिस्कस करते हैं टेन मिस्टीरियस थिंग्स के बारे में जो Antarctica में हो चुकी हैं। 1820 में पहली दफ़ा एक रशियन एक्सपेडिशन ने Antarctica को दरियाफ्त किया। उस दिन के बाद से इस मिस्टीरियस लोकेशन ने बहुत से लोगों को, रिसर्चर्स को और साइंटिस्ट को अपनी तरफ अपनी तरफ अट्रैक्ट किया है कि इतनी ज़्यादा सर्दी में कोई भी लिविंग थिंग कैसे सरवाइव कर सकती है। आखिर ऐसे कौन से सीक्रेट्स हैं जो इस 50 किलोमीटर्स की आइस ने अपने नीचे छुपाए हुए हैं। कुछ रिसर्चर्स और साइंटिस्ट का ये कहना था कि इस आइस में, ये जो इतनी मोटी लेयर की आइस है, इसमें ज़रूर कोई स्पेसशिप छुपी हुई है या कोई एलियंस की रिहाइश है। ज़रूर बर्फ़ की तहों में कोई ऐसी सुरंगें हैं जो उन्हें नज़र नहीं आ रही और वहाँ पे इंसान या कोई और स्पीशी जो है वो लिविंग अपनी गुजार रही है। कुछ लोगों का तो ये भी कहना है कि इस बर्फ़ के अंदर कोई ऐसे शहर आबाद हैं जो कि इंसानी आंख से छुपे हुए हैं, हमें वो नज़र नहीं आ रहे। कुछ लोगों ने इन हिडन सिटीज़ को अटलांटिस के साथ भी जोड़ने की कोशिश की है कि शायद जो अटलांटिस शहर गायब हुआ था वो भी शायद कहीं इसी बर्फ़ के तहों में छुपा हुआ है। इस डेमी गॉड शहर के बारे में प्लेटो ने भी कुछ ऐसे ही जो है वो बयानात दिए थे कि वो उसके नक्शे में वो मौजूद था और फिर आज के नक्शे में हम देखते हैं कि अटलांटिस कहीं भी नहीं है। अब डिस्कस करते हैं टेन मोस्ट मिस्टीरियस थिंग्स के बारे में जो कि Antarctica में मौजूद हुई। सबसे पहले नंबर टेन, alongated skulls. 2014 में बर्फ़ की तहों में से तीन alongated skulls मौजूद मिली। ये वो पहली mystery थी जो कि वहाँ से किसी ह्यूमंस के मौजूद होने की डिस्कवरी दे रही थी।
सबसे अजीब बात उनकी शेप थी, उनके elongated सर थे, उनके जो सर बढ़े हुए थे, वो इसको egypt के लोगों के साथ मिलाती है। अगर हम एंशिएंट सिविलाइजेशन की बात करें तो बहुत पहले कुछ ऐसी प्रैक्टिसेस की जाती थी जिससे इस सरों को बढ़ाया जा सके, उस स्कल्स को एलोंगेटेड किया जा सके। तो ये डिस्कवरी हमें ये बता देती है कि शायद Antarctica पहले कहीं egypt के साथ जो है वो ज्वाइंट था। इस तरह की elongated skull practices Africa, South America और Antarctica में ही बस पाई गई हैं। नंबर नाइन, एंशिएंट मेट्योराइट। एक अंदाजे के मुताबिक इस ज़मीन पर पाए जाने वाले 90 परसेंट मेट्योराइट्स Antarctica से ही दरियाफ्त हुए हैं। इसकी एक वजह यह भी है कि ये आइस इन मेट्योराइट्स को अपने अंदर कोरियन से बचा के महफूज कर लेती है, इसलिए ही आज भी वहाँ बर्फ़ में दबे हुए में बहुत से मेट्योराइट्स नज़र आएंगे।
कोई
पिछले 50 सालों में दस हज़ार से ज़्यादा मेट्योराइट्स Antarctica में दरियाफ्त हो चुके हैं। कुछ उनमें से सात लाख साल पुराने भी हैं। 2002 में एक पोटैटो साइट मेट्योराइट जो है वो ज़मीन के साथ टकराया, जिसको 2015 में दरियाफ्त किया और बाद में जब इस पर तहकीकात हुई तो पता चला कि ये मार्स से आया हुआ है। साइंटिस्ट ने जब इसको चेक किया तो उन्हें आइडिया हुआ कि इसके अंदर वही मार्शियन माइक्रोब्स मौजूद हैं जो कि मार्स की सतह पे देखे गए थे। Number eight, ancient fossils. Scientist ने यहाँ पे मोर देन सेवेंटी फोसल्स जो हैं वो डिस्कवर किए हैं और उसमें से कुछ फोसल्स ऐसे हैं जो सेवेंटी मिलियन ईयर्स अगो के पाए गए हैं। इन फोसल्स में manosaurs और dinosaurs के फोसल्स भी मिले हैं। ये तकरीबन dinosaurs जब यहाँ पे रहा करते होंगे तब के फोसल्स हैं जो आज से सत्तर से दो सौ मिलियन साल पहले यहाँ मौजूद थे। साइंसदानों का कहना है कि ऐसा मुमकिन है, आज अगर टेम्परेचर वहाँ पे बहुत कम है तो हो सकता है कि आज से सत्तर मिलियन साल पहले वहाँ पे ये टेम्परेचर ना हो, वहाँ नॉर्मल टेरेस्ट्रियल टेम्परेचर हो या शायद ऐसा टेम्परेचर हो जहाँ पे ये क्रिएचर जो है वो इजीली सर्वाइव कर सके। और एक बात और भी है कि हो सकता है ये जिस हम एरिया की बात कर रहे हैं उस एज एरिया में Antarctica सुपर कॉन्टिनेंट का हिस्सा था, तो वहाँ पे ऐसा पॉसिबल है कि टेम्परेचर वहाँ पे नॉर्मल होता हो। Number seven, petrified remains of unusual animals. हमें वहाँ पे कुछ ऐसे अनयूजुअल एनिमल्स के भी रिमेन्स मिले, उनके फॉसिल्स मिले हैं। 2009 में आर्कियोलॉजिस्ट ने वहाँ पे बहुत अमेजिंग डिस्कवरीज की। Antarctica की आइस लेयर ने अपने अंदर बहुत से यूनिक किस्म की क्रिएचर्स के फॉसिल्स को छुपाया हुआ है। वहाँ एक अजीब किस्म की कैट के फॉसिल्स मिले हैं, जो कैट हमारे आजकल के पॉपुलर पेट्स से बिल्कुल डिफरेंट थी, लेकिन उसका साइज़ जो है वो मॉडर्न कैट के इक्वलाइज था। इंटरेस्टिंग फैक्टर ये है कि वो कैट एग्स ले करती थी। ये आज के मॉडर्न मैमल्स के साथ रिलेटिवली है, लेकिन ये ऐसी क्रिएचर आज से 250 मिलियन साल पहले रहा करती थी। Most interesting part is number six, blood waterfall. ये एक स्पेसिफिक टेलर ग्लेशियर से जो है वो वाटरफॉल बह रहा है जिसका कलर बिल्कुल रेड ब्लड है। कोई भी देखेगा तो वो यही कहेगा कि टेलर ग्लेशियर से शायद ब्लड निकल रहा है। Interestingly it flows from the ice और ये बिल्कुल भी फ्रीज नहीं करता, बल्कि उसके साथ बहते हुए रिवर में चला जाता है। लेट्स डिस्कस कि ये ऐसा क्यों है, ये वाटरफॉल रेड क्यों है। वाटरफॉल रेड होने की बेसिक रीज़न वहाँ के पानी में मौजूद आयरन ऑक्साइड है। उसी आयरन ऑक्साइड की प्रेजेंस की वजह से वाटर का कलर ब्लड रेड हो गया। अगर हम आयरन ऑक्साइड के सोर्स की बात करें तो हम ये कह सकते हैं कि उस ग्लेशियर के साथ एक ऐसी लेक मौजूद है जिसकी सैलिनिटी फोर टाइम्स ग्रेटर है समंदर की निस्बत, और यही वजह है कि बोथ वो लेक और जो blood Water fall है वो सिर्फ और सिर्फ 14 डिग्री फ़ारेनहाइट के टेम्परेचर पे ही फ्रीज होता है। Number five is dried valleys. अगर हम Antarctica की बात करें तो यहाँ हर तरफ बर्फ़ की चादर फैली हुई है, लेकिन यहाँ पे ऐसी वैलीज भी मौजूद हैं जो बिल्कुल ड्राइड हैं। Antarctica की ड्राई वैलीज को हमारी अर्थ पे most driest location of dry condition जो है वो कंसीडर की जाती है। इस लैंड की डिस्कवरी 1903 में हुई। ड्राई वैली में बिल्कुल भी बर्फ़ नहीं है, वहाँ ह्यूमिडिटी बिल्कुल सिफर है और ये एरिया बिल्कुल ड्राइड है। Number four most interesting part, 100 साल पुरानी विस्की की बोतल्स मिली हैं। Antarctica की बर्फ़ में तकरीबन 100 साल पुरानी स्कॉच विस्की के बोतल्स के बॉक्सेस मिले हैं। उन बोतल्स को वहाँ से निकालने में बहुत से ईयर्स लग गए क्योंकि क्योंकि आर्कियोलॉजिस्ट की ज़रा सी भी गलती से बहुत बड़ा ख़जाना उनके हाथों से ख़राब हो सकता था। इन विस्की की बोतल्स को फिर डीफ्रोस्ट किया गया, minus four degree Fahrenheit to thirty two degree Fahrenheit तक ले जाया गया। इस डीफ्रॉस्टिंग में तकरीबन दो हफ्ते लग गए और उन्होंने तकरीबन दस बोतल जो है वो सेव की। Number three is scary creature. बर्फ़ की तह में 1100 फीट नीचे अमेरिकन आर्कियोलॉजिस्ट ने बहुत अजीब सी मखलूक दरियाफ्त की।
अगर हम इस अजीबो गरीब मखलूक की बात करें तो इसकी लेंथ 20 सेंटीमीटर थी। इसकी बॉडी के ऊपर बहुत अजीब सी बोन्स थी जो बाहर की तरफ निकली हुई थी और इसके जॉज थे। साइंसदान आज भी इस मखलूक के बारे में रिसर्चेस कर रहे हैं। इसकी न्यूट्रिशन कैसे होती थी, ये कौन सी क्लासिफिकेशन में जाने चाहिए, आखिर ये एनिमल कहाँ से आया, सब इसके बारे में अभी डिस्कशन चल रही है। दूसरे नंबर पे है एन underground lakes. ये बहुत हैरान कुन है कि इतने सर्द इलाके में लेक्स की मौजूदगी होना, और ये क्यों मौजूद है। असल में होता क्या है कि वहाँ पे जो ज़मीन के अंदर मैग्मा है उसकी गरमाइश इतनी ज़्यादा है कि वो ऊपर की जो सरफेस है उसकी कूलिंग फैक्टर को, उसके टेम्परेचर को अंडरग्राउंड वाटर तक पहुँचने नहीं देता। उस मैग्मा के टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से वहाँ पे पानी लिक्विड के फॉर्म में है, इसलिए वहाँ पे underground lakes मौजूद हैं और ऐसी हंड्रेड्स ऑफ लेक्स वहाँ पे मौजूद हैं। साइंसदानों ने इस underground lakes में से बहुत सा पानी लिया है और उसको सैम्पलिंग करके चेक करने की कोशिश की है, तो उन्हें ये अंदाज़ा हुआ है कि इस पानी के अंदर अभी भी क्रिएशंस मौजूद हैं। कुछ माइट, कुछ ऐसे बैक्टीरियाज, कुछ अजीबो गरीब मखलूक जो है वो आज भी इस पानी के अंदर लिविंग है। नंबर वन, frozen ship. 1914 में imperial trans Antarctic expedition start हुई, ने अपना सफ़र शुरू किया और Antarctica से दूसरे एरिए में जाने के लिए वहाँ के दरियाओं से अपना रास्ता बनाया। उस शिप में सर अर्नेस्ट शैकलटन मौजूद थे। वो एक शिप में मौजूद थे जिसका नाम एंड्योरेंस था और वो वेडल सी में जा रही थी, और दूसरी तरफ एक और शिप जिसका नाम एरोरा था और वो रोज सी में जा रही थी। ट्रेजिकली हुआ क्या कि एंड्योरेंस आइस के साथ क्रैश हुई और फिर सर शेकल जो इस ग्रुप को लीड कर रहे थे, सर शेकलटन, उन्होंने इन्हें देखा और फिर एक रेस्क्यू मिशन के ज़रिए इन्हें वहाँ से एलिफेंट आइलैंड में ले गए। इस रेस्क्यू मिशन में तकरीबन सत्रह मंथ लगे और फिर 28 के 28 लोग बिल्कुल सरवाइव करके अपने अपने वतन में चले गए। एंड्योरेंस शिप आज भी इस वाइट कॉन्टिनेंट की बर्फ़ में फ्रोज़न हालत में खड़ी है। जी व्यूअर्स, कैसा लगा आज का टॉपिक? लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। बहुत शुक्रिया।